गाइस ये है anti radiation chip और इस चिप की मदद से आप फ़ोन में हो रहे जो भी radiation है उसको काफ़ी हद तक कम कर सकते हो। आज के इस video में हम ये जो anti radiation chip है ये एक्चुअल में है क्या और किस तरीके से काम करता है और क्या सही में ये फ़ोन में हो रहे जो radiation है उसके लेवल को कम करता है या फिर नहीं करता है, यूजलेस प्रोडक्ट है, वो मैं आपको आगे बताऊँगा। तो आप अगर इंटरेस्टेड हो इस radiation टॉपिक के बारे में जानने के लिए तो मेक श्योर इस video को अंत तक देखते रहिएगा और हाँ, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इंटरेस्टिंग video को। गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये जो radiation है ये एक्चुअल में है क्या। तो यहाँ पे जितने भी सारे एसेसरीज हैं, जितने भी सारे प्रोडक्ट हैं जो कि एक नेटवर्क के साथ में कनेक्टेड होते हैं, वो सभी के सभी जो है इलेक्ट्रॉनिक radiation को पैदा करते हैं जो कि हमारे ह्यूमन लाइफ के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक होता है। यहाँ पे आप अगर किसी भी smartphone में star H zero seven H करके आप अगर डालोगे तो वहाँ पे जो उस फ़ोन का जो radiation लेवल है कि फ़ोन जो है कितना radiation पैदा कर रहा है उसका लेवल को आप लाइव जो है चेक कर सकते हो। यहाँ पे स्क्रीन पे मैं नंबर दे रहा हूँ, इसी नंबर को आप जो है अपने डायलर में डायल करके देख लीजिएगा कि आपके फ़ोन का जो radiation लेवल है वो कितना दिखा रहा है। अभी हम बात करते हैं कि गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे radiation लेवल को जो है अलग अलग कंट्री के लिए अलग अलग हिसाब से सेट करके रखा है, ताकि जितने भी सारे smartphone या फिर जितने भी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स एसेसरीज हैं वही गवर्नमेंट के गाइडलाइन के अंदर में रह के अपना जो radiation लेवल है उसको सेट करके अपना जो प्रोडक्ट है उसको मार्केट में बेचे। तो यहाँ पे गवर्नमेंट का जो गाइडलाइन है उसके हिसाब से टू किलोवाट radiation से अंदर में होना चाहिए। टू किलोवाट से ज़्यादा अगर radiation होता है किसी भी प्रोडक्ट का तो वहाँ पे वो जो है ह्यूमन लाइफ के लिए काफ़ी हद तक खतरा जो है पैदा कर सकता है। तो यहाँ पे ये जो radiation chip है इस इस ब्रांड का कहना ये है कि आपके फ़ोन में जितना भी radiation हो रहा है ना, जितना भी radiation जो फ़ोन है वो प्रोड्यूस कर रहा है, उससे काफ़ी हद तक ये जो radiation chip है ये पैदा कर सकता है, सॉरी कम कर सकता है। यहाँ पे अगर हम बात करें ये जो radiation chip है इसका क्या चीज़ है ये, तो ये एक्चुअल में एक तरीके से एक मटेरियल ही है, एक स्टिकर ही है। मैं यहाँ पे इसको जो है लगा दिया था, अभी इसको निकाल दिया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक्चुअल में एक स्टिकर ही है जो कि यहाँ पे radiation chip नाम से इसको बेचा जा रहा है। तो अभी मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि ये जो radiation chip है इसको लगाने के बाद में कितना radiation कम होता है और इसको निकालने के बाद में कितना radiation जो है फ़ोन में आता है। तो अभी हम देखते हैं कि ये जो anti radiation chip है ये किस तरीके से वर्क करता है। तो यहाँ पे इसका जो लुक है वो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक्चुअल में एक स्टिकर जैसा दिखता है। यहाँ पे हम इसे सबसे पहले रिमूव कर देते हैं और बिना anti radiation chip के हम फ़ोन का जो radiation है उसको चेक करते हैं। तो यहाँ पे चेक करने के लिए हम डायल पैड में डायल करते हैं स्टार हैच जीरो सेवन हैच और यहाँ पे हमने डायल कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो radiation लेवल है वो one point four double zero watt per K G है। यहाँ पे इतना radiation आप जो है हमारे फ़ोन में देख सकते हो। यही radiation अभी हमारा फ़ोन जो है वो प्रोड्यूस कर रहा है। उसके बाद में अभी हम देखते हैं कि जो anti radiation chip है उसको हम बैटरी के पास में जो है लगा देते हैं और फिर हमारा फ़ोन का जो radiation है उसको चेक करते हैं। तो ये जो ब्रांड है इसका कहना ये है कि हमारे फ़ोन का जो बैटरी है उसके पास आस पास में जो है इस radiation chip को जो है लगाना ज़रूरी है। तो हम जो है radiation chip को बैटरी के पास में जो है लगा देते हैं और यहाँ पे अगर हम चेक करें स्टार है जीरो सेवन हैश, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो radiation लेवल है जितना पहले था उतना ही है अभी के टाइम पे भी। तो यहाँ पे इस radiation chip का जो है कोई भी वैल्यू नहीं है। ये जो radiation chip है ये बिल्कुल भी वर्क नहीं करता है, ये एक स्कैम है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये इसको मैंने लाइवली आप लोगों को दिखा दिया, ये एक्चुअल में एक स्कैम है। यहाँ पे आप अगर Amazon या फिर Flipkart वगैरह में देखते हो जाके तो वहाँ पे बहुत सारे जो anti radiation chip है वो देखने को मिल जाएंगे और इसका जो प्राइस है वो लगभग डेढ़ सौ से लेके चार सौ पाँच सौ तक भी आते हैं। तो ये जितने भी सारे anti radiation chip वगैरह है ना, सब कुछ बिल्कुल फालतू है, कोई भी वर्क इसमें जो है नहीं करता है। अभी हम बात करते हैं जो radiation है उसमें चेंजेस वगैरह कैसे होते हैं और ये जो radiation है ये कौन से कंट्री के लिए ज़्यादा होता है, कौन से कंट्री के लिए जो है कम होता है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे फ़ोन हैं जो कि ग्लोबल लेवल पे मिलते हैं, जो कि एक बार कंपनी जो है बना देता है और सारे कंट्री के लिए जो है शिफ्ट कर देता है सारे फ़ोन को, जैसे कि एप्पल वगैरह करते हैं। और बाकी कुछ ऐसे फ़ोन होते हैं जो कि स्पेसिफिकली जो कंट्री है उसको डायरेक्ट करके, उसको पॉइंट करके उसके लिए ही बनाते हैं और उस फ़ोन में जो है radiation लेवल को उस कंट्री के हिसाब से रखा जाता है। तो यहाँ पे आप अगर एक चाइनीज़ फ़ोन को और एक इंडियन फ़ोन के फ़ोन को जो है उसका radiation को कंपेयर करोगे तो जो चाइना वाला जो फ़ोन होगा वो ज़्यादा radiation प्रोड्यूस करेगा, जो इंडियन वाला जो फ़ोन होगा वो कम radiation प्रोड्यूस करेगा। ठीक उसी तरीके से ये जो radiation सिस्टम होता है ना, ये सॉफ्टवेयर लेवल के ऊपर डिपेंड करता है। तो ठीक उसी तरीके से आप अगर कोई आ, बाहर का, ठीक है, कोई चाइनीज़ रोम को अपने इंडियन फ़ोन में फ्लैश कर देते हो तो उस केस में आपके फ़ोन का जो radiation है वो बढ़ सकता है। या फिर कोई भी चाइना फ़ोन में आप अगर इंडियन रोम को, जो जो रोम की इंडियन लोगों के लिए, इंडियन फ़ोन के लिए बनाया गया हो, वही रोम को आप अगर चाइनीज़ फ़ोन में फ्लैश कर देते हो तो वहाँ पे जो radiation लेवल है वो कम जाता है, ठीक है। तो ये जो टोटल radiation सिस्टम है ना, ये सॉफ्टवेयर लेवल के ऊपर डिपेंड करता है और इसी तरीके से काम करता है। मेरा बस ये बोलना था कि ये जो radiation chip वगैरह है ना, ये बिल्कुल भी काम नहीं करते हैं, तो इसको बाय वगैरह करने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो गाइज़ उम्मीद है आपको पता चल चुका होगा कि ये जो anti radiation chip है ये कैसे वर्क करता है और क्या ये यूज़फुल है या फिर नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही गाइज़। video पसंद तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट में या फिर इंस्टाग्राम में मुझे पर्सनली पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही guys, thanks for watching, thank you.